प्रेगनेंसी में मुझे पेट में समस्या रह रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? ओल्ड वाइफ्स इन बातों को लेकर क्या क्या बताती हैं। जो दो अंग होंगे यहीं पे बता देती हूँ। एक होगा कमर के हिस्से में दर्द रहना और दूसरा पेट के हिस्से में पेन। अब गाइज ये दोनों ही दर्द आखिर कब से स्टार्ट होते हैं और कब ये ठीक होते हैं? कोई ऐसा कोई रामबाण उपाय जिससे ये दर्द परमानेंट ठीक हो जाए प्रेगनेंसी के अंदर, इस बारे में इस वीडियो के अंदर बात करूंगी। साथ ही में जैसे कि कुछ सब्सक्राइबर हैं, अलग-अलग मंथ से उनकी प्रेगनेंसी चल रही है, तो इस वीडियो को कह सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए मैंने कंसिडर किया है वीडियो के अंदर एक से तीन महीना को सबसे पहले, फिर तीन से छः महीना, फिर छः से लेके नौ महीना के बीच कब कौन से ऐसे कारण होते हैं जिस वजह से इस पेन को हम महसूस करते हैं, और ख़ासकर जो ओल्ड वाइफ ने बातें बताई है मुझ में सच हुई है, उस बात को भी यहाँ पे रिवील करने वाले हैं। तो चलिए गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ बात करते हैं एक से लेकर तीन महीने के बीच में पेट के हिस्से में दर्द रहना, जो खासकर डाइजेस्टिव सिस्टम डिस्टर्ब होने के वजह से होती है, और गैस बनना, मरोड़े होना, दर्द होना, बच्चा नया नया इम्प्लांट हुआ है तो लोअर एब्डोमेन में पेन, ये बहुत कॉमन सी बात है। प्रेगनेंसी आपकी हेल्दी है, घबराइए नहीं। बात करते हैं कमर दर्द की। इस समय में बहुत कम महिलाओं को कमर में दर्द की समस्या देखी गई है और लगभग कह सकते हैं थर्टी परसेंट महिलाओं को कमर में पेन होती है एक से तीन महीना के बीच। यहाँ पे गाइस बात करेंगे तीन से लेकर छः महीने के बीच में। इस समय देखा गया है कि पेट के हिस्से में हल्का हल्का सा पेन होना, ये एक ऐसा समय होता है जब आपका जो यूट्रस है, यूट्रस वैसे तो बहुत छोटा होता है लेकिन प्रेगनेंसी के अंदर वो फूलना, बड़ा होना स्टार्ट हो जाता है। कंसीडर कीजिए एक बलून है जिसके अंदर एयर डालते हैं तो वो फूलते जाता है, फूलते जाता है। सेम ऐसी ही कुछ प्रक्रिया होती है यूट्रस की, जिसके अंदर कह सकते हैं कि एमनियोटिक फ्लूइड रहता है, आपका बेबी रहता है, प्लेसेंटा रहता है कॉर्ड से कनेक्टेड। ये एक नेचुरल प्रक्रिया होती है जिसमें ये बिल्कुल बलून की तरह फूलना शुरू हो जाता है, जिस वजह से पेट में दर्द और भारीपन देखी जाती है। कमर में दर्द होना, ये एक ऐसा समय होता है प्रेगनेंसी का, तीन से छः महीना हर महीने के हिसाब से आप एक नहीं तो दो दो केजी वेट पुट ऑन करते हो। लगभग सभी महिलाएं आपको नज़र आता होगा ये चीज़ें कि चौथे या पाँचवें महीने के आसपास से वो मोटी दिखने लगती हैं। ओवरऑल इस भाषा में कह सकते हैं कि हेल्दी सा दिखना, पेट निकला हुआ स्टार्ट हो जाता है निकलना, ये एक ऐसा ड्यूरेशन होता है। इस दौरान भी थोड़ी-थोड़ी कमर दर्द की प्रॉब्लम होती है महिलाओं को, जो कि लगभग एडजस्ट किया जा सकता है। अब अगेन बात करते हैं छः से लेकर नौ महीने के बीच में बच्चे का जो वजन होता है सवा के जी से ऊपर अब जा रहा होता है। बच्चे का वेट, एमनियोटिक फ्लूइड का वेट, ये सब कुछ वेट लगभग तीन से चार के जी आराम से होता है इस समय में।
हालांकि मैंने एक चीज़ देखा, जैसे ही मेरी डिलीवरी हुई तुरंत मेरा वेट किया गया, पाँच के जी वेट कम हुआ अचानक से डिलीवरी के एक घंटे के बाद। तो ये चीज़ें होती है, बहुत ज़्यादा वज़न होता है, बच्चा ही तीन के जी का हुआ, दो के जी तक की जो एमनियोटिक फ्लूइड होती है, और डिलीवरी के बाद बहुत आ, कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रक्रियाएं हैं, आपके साथ लगेगा कि शरीर में क्या-क्या चीज़ें हो रही है। हालांकि इस टॉपिक के ऊपर मैं अलग से वीडियो आप लोगों को बना दूंगी। और देखा जाता है पेट में दर्द सेम बेबी के वेट के कारण नीचे पेल्विक रीजन में भी काफ़ी प्रेशर आता है। अब यहाँ पे बात करते हैं कमर में दर्द। इस महीने तक हंड्रेड परसेंट महिलाओं के कमर में पेन जो है वो शुरू हो जाती है। जो कमर में दर्द कह सकते हैं, ये जो प्रक्रिया है इस समय की, रीढ़ की हड्डियाँ बिल्कुल बेंड हो जाती हैं, महिला ऐसी खड़ी नहीं होती, ऐसे खड़ी होती है, कमर में दर्द, पेट बहुत निकलना, खुद का कह सकते हैं कि ग्रेविटी तक बैलेंस नहीं हो पाता है। बहुत सारी महिलाएं जो होती हैं वो गिरने से बच जाती हैं या गिर जाती हैं। प्रेगनेंसी के किसी भी मंथ में कभी भी गिरना जो है वो बिल्कुल खतरे से खाली नहीं है। आप ज़्यादा स्मार्ट मत बनिए, बस दीवार वगैरह को पकड़ के हमेशा वॉशरूम तक जाने आने में बहुत सारी महिलाएं गिरती हैं। ऐसा नहीं है कि मार्केट गए आए सीढ़ियाँ चढ़ने में, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम होती है आप वॉशरूम जाते हो ना तब आप गिर जाते हो, पैर फिसल जाती है, क्योंकि बैलेंस नहीं कर पाते अपने वज़न को, अपने पेट, बढ़ते हुए पेट को, इस हिसाब से ये चीज़ें देखी जाती है। अब ये है कि ये दर्द परमानेंट कैसे ठीक होंगे। ये जो कमर वाले दर्द होते हैं ना, हल्का सा मसाज दीजिए जिससे आराम मिलेगा आपको। परमानेंट ठीक नहीं होंगे ये डिलीवरी के दस या पंद्रह दिन के बाद, जब बच्चा आपके गोद में आ जाता है उसके दस पंद्रह दिन के बाद बिल्कुल सही हो जाते हैं। अब आप मुझे कमेंट कीजिए कि कौन सा मंथ प्रेगनेंसी का चल रहा है और किस किन में आपको दर्द है, क्या पेट में दर्द है या कमर में दर्द है, जिससे बहुत सारी महिलाओं की मदद हो पाएगी। Thanks for watching guys, मिलती हूँ कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.